मीन राशी वाले कैसे करें श्री यंत्र की पूजा और कौन से करें उपाएं जिसे घर आए मालक्षमी आए जाते हैं हे भाई मीन राशी के जातक आप सभी लोगों को कहना चाहूंगा कि घर में सुप मुहूर्त में स्री यंत्र की अस्थापना करियेगा और स्री यंत्र के साथ एक दक्षिना वरतिस्संख खलाना मत भूलियेगा और एक पीतल की थाली भी लाईएगा पीतल की थाली में स्री यंत्र को रखकर पूरब मुह स्वक्षवस्त्र पहन करके आसन पर प्रसन मुद्रा में हो करके और स्री यंत्र में जल, दूद, गन्ने का रस, सह, दही, घी जो भी आपके पास बस्तू हो उसे भर करके स्री सुक्तम के मंत्रों को बोलते हुए अभी मंतित करिएगा स्रीयंत्र को और उसके बाद सुद्धजल से स्रीयंत्र को धो करके और साप कपड़े से पोंच करके उसे चांदी की प्लेट में कमल के फूल या फिर कमल गट्टे की माला पर अस्थापित करिएगा अगर आपकी इक्षा है मंगल यंत्र की अस्थापना की तो आप अपने पूजा अस्थान में मंगल यंत्र की भी अस्थापना कर सकते हैं 11 हल्दी की गांट पीले कपड़े में लपेट कर अपनी तिजोरी में रख लीजिए मा लक्षमी के मंदिर में गुलाब की खुसबू वाली धूप दान करिए कारुबार और नौकरी में उन्नती मिलेगी लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आपकी मीन रासी है और आप स्री सुक्तम के सोलह मंतरों को सोलह आबिर्ती रोज सुबह साम पढ़ेंगे तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ लक्षमी की किरपा हर समय आपके उपर बनी रहेगी जैमा बिन दिवासनी